चलो बच्चों, तो अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर बात करेंगे अबाउट proteins. और proteins की बात करने से पहले एक इंपॉर्टेंट अपडेट, आप लोगों ने अपना official YouTube channel gravity circle shorts subscribe किया है कि नहीं? कर लो, क्योंकि उसके ऊपर बहुत शानदार शानदार शॉर्ट्स आते हैं, exam related, preparation related, story, motivation, बढ़िया मतलब शॉर्ट्स आते हैं, जिनमें दो शॉर्ट्स उसके अंदर मिनिमम आते हैं। तो चैनल सब्सक्राइब करके रखो, वो केवल इलेवन ट्वेल्थ नहीं बल्कि लाइफ में आगे भी आपको बहुत मदद करेगा। चलिए तो अब हमारा टॉपिक कंटिन्यू करते हैं, that is proteins. अब भैया proteins क्या होते हैं? सबसे पहले प्रोटीन का एक हल्का सा इंट्रोडक्शन रखो कि प्रोटीन सबसे ज्यादा एबंडेंट बायोमोलिक्यूल में से एक है। एक ऐसा बायोमोलिक्यूल जो इस दुनिया में बहुत ज्यादा मात्रा में पाया जाता है। कहां कहां से मिलता है? मिल्क, चीज, दाल, पीनट, फिश, मीट एक्सेट्रा, इन सब चीजों से बेसिकली हमें मिलता है। हमारी बॉडी की अगर बात करें तो हमारी बॉडी के स्ट्रक्चर को फॉर्म करने में प्रोटीन एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और साथ ही साथ बॉडी की फंक्शनिंग में भी प्रोटीन का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। इसलिए इसको हम बोलते हैं कि भैया ये हमारी बॉडी के स्ट्रक्चर्स एंड हमारी बॉडी के फंक्शंस के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बायोमोलिक्यूल है। इनफैक्ट ये हमारी ग्रोथ के लिए और हमारी बॉडी के मेंटेनेंस के लिए भी इसकी बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट होती है। अपनी बॉडी का सीमेंट है ये मान के चलो। प्रोटीन की अगर बात करें तो ये एक ग्रीक वर्ड से निकला है जिसे बोला जाता था प्रोटियोस। एंड प्रोटियोस का मतलब होता है प्राइमरी, यानी वो चीज जिसकी हमारे लिए इंपॉर्टेंट कौन से लेवल पर है, प्राइमरी लेवल पर है। अगर ये ना हो तो हमारी बॉडी काम ही नहीं कर पाएगी। क्या बात समझ में आ रही है? अब प्रोटीन क्या है? प्रोटीन एक तरीके का पॉलीमर है, मतलब एक बड़ा कंपाउंड, एक बहुत बड़ा मॉलिक्यूल है प्रोटीन, जो किससे मिलकर बना है? ये मिलकर बना है अमाइनो एसिड्स से। और अमाइनो एसिड भी कौन से टाइप के? Alpha amino acid. देखो एक छोटी सी बात बताऊं, जैसे carbohydrates में आप लोगों ने क्या पढ़ा था कि सर carbohydrates एक प्रकार के पॉलीसेकेराइड्स हैं जो कि मिलकर किससे बने हैं? किससे मिलकर बने हैं प्यारे बच्चों? वो मिलकर बने हैं हमारे M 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 किससे मिलकर बने हैं? बहुत सारे मोनोसेकेराइड से, करेक्ट। जैसे कि स्टार्च की बात करें तो स्टार्च बना है ग्लूकोज से और फ्रक्टोज से। तो ऐसे बहुत सारे बहुत सारे मॉलिक्यूल्स ग्लूकोज के जब जुड़ते जाते हैं, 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 तो एक लंबी चेन बना लेते हैं और वो लंबी चेन आपका कार्बोहाइड्रेट होता है। ठीक उसी प्रकार प्रोटीन भी एक लंबी चेन है, लेकिन यहां पर वो चेन को बनाने के लिए और लंबी ट्रेन को बनाने के लिए डब्बे कौन है? वो है आपके अल्फा अमाइनो एसिड्स। ठीक है, अब आगे चलते हैं। यहां पर आपके सामने आ गया है अमाइनो एसिड का स्ट्रक्चर। यहां पर आप देख सकते हो यह है आपका एक functional group, that is your carboxylic acid group.
अब आप लोग सब जानते हो कि वो कार्बन जो आपके फंक्शनल ग्रुप से डायरेक्टली कनेक्टेड है वो कहलाता है आपका अल्फा कार्बन। तो यहां पर इसीलिए इस अमाइनो एसिड को अल्फा अमाइनो एसिड बोलेंगे। क्या ये बात समझ में आ रही है? और यहां पर क्या है कि इस अल्फा कार्बन से ही आपका अमाइन ग्रुप जुड़ा हुआ है, इसीलिए इसको अल्फा अमाइनो एसिड बोलेंगे। देखो, आपके मेन फंक्शनल ग्रुप से जो कार्बन कनेक्टेड होता है उसे अल्फा कार्बन बोलते हैं, और अगर अल्फा कार्बन से आपका अमाइन ग्रुप अटैच्ड हो तो इस पूरे अमाइनो एसिड को अल्फा अमाइनो एसिड बोला जाएगा। क्या ये बात समझ में आई? एक एग्जाम्पल के तौर पर मैं बताता हूं। मान लीजिए आपके पास में COOH ग्रुप है, इस COOH ग्रुप से कार्बन कनेक्टेड है, मान लो इसके पास में दो हाइड्रोजन है। आप लोग जानते हो कि ये कार्बन तो अल्फा कार्बन होता है ना, अल्फा कार्बन के पास में जो कार्बन आएगा ये कार्बन कहलाएगा आपका बीटा कार्बन। अब मान लो इस बीटा कार्बन से एक अल्काइल ग्रुप अटैच्ड है और यहां पर आपका अमाइन ग्रुप आ गया, तो यहां पर आपका जो अमाइन ग्रुप कनेक्टेड है वो इस बीटा कार्बन से कनेक्टेड है, ना कि अल्फा कार्बन से। तो यहां पर इस प्रकार के एसिड्स को बोला जाएगा बीटा अमाइनो एसिड्स। समझ में आ रही बात आप लोगों को? क्या ये बात आप लोगों को समझ में आ रही है? So such type of amino acids are called as beta amino acids. खैर, हम लोगों को बीटा अमाइनो एसिड से कोई लेना देना नहीं है, हमारा सारा काम ये अल्फा अमाइनो एसिड से चलेगा। अच्छा, नाम भी पढ़ो, अमाइनो, अमाइनो आया आपके अमाइन फंक्शनल ग्रुप से, और एसिड, एसिड आया आपके कार्बोक्सिलिक एसिड के फंक्शनल ग्रुप से। तो एसिड आ गया कार्बोक्सिलिक एसिड से एंड अमाइन ग्रुप से आ गया अमाइनो। तो ये दोनों ग्रुप जिस कंपाउंड के अंदर मौजूद होंगे उसे बोलेंगे अमाइनो एसिड। यहां पर पोजीशन आपके अमाइन ग्रुप की कहां है उस हिसाब से आपके अमाइनो एसिड को अल्फा, बीटा, गामा, डेल्टा बोला जा सकता है, जैसा भी मैंने आपको बीटा ड्रॉ करके बताया था। लेकिन हम लोग जो प्रोटीन खाते हैं, हमारी बॉडी में जो प्रोटीन मिलता है, जब उस प्रोटीन का हाइड्रोलिसिस किया जाता है, यानी जब उस प्रोटीन को तोड़ा जाता है छोटे-छोटे टुकड़ों में, तो हमें केवल अल्फा अमाइनो एसिड्स ही मिलते हैं, यानी केवल और केवल इस टाइप के अमाइनो एसिड्स ही मिलते हैं। इसलिए हम लोग beta, gamma, delta amino acid की बात ही नहीं करते। तो अमाइनो एसिड्स जो है, इनका बेसिकली जो नाम हमें मिलता है वो इनके ट्राइवियल नेम्स होते हैं, यानी पुराने जमाने में अमाइनो एसिड का क्या रोल होता था, अमाइनो एसिड की क्या पर्टिकुलर प्रॉपर्टी होती थी, उसको देख के उस प्रॉपर्टी के हिसाब से हम इन अमाइनो एसिड को ट्राइवियल यानी कि कॉमन नेम या एक ऐसा नाम जो कोई पर्टिकुलर रूल को फॉलो ना करता हो रख देते थे। जैसे मान लो एक इंसान है, वो बहुत बड़ी बड़ी बात करता है, बहुत ऊंची ऊंची लंबी लंबी फेंकता है, तो अपन बोलेंगे ये तो फेंकू है। आ, फेंको, अरे ये फेंकू तो सुना सुना लग रहा है, किसे बोल रहे हो बे मारा बच्चा। और एक दिन भर टीवी पर छोटा भीम देखता है तो उसका नाम हमने क्या रख दिया? पप्पू। देखिए ये मेरे बारे में बात नहीं चल रही है, समझ में आ रही बात आप लोगों को? लालू प्रसाद यादव चारा घोटाला खाकर तो उनका नाम रख दिया चारा मैन। वैसे ही उस प्रकार से जो जैसी प्रॉपर्टी शो करेगा उसका नाम अमाइनो एसिड का वैसे रख दिया। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास में एक अमाइनो एसिड है जिसे बोला जाता है ग्लाइसिन। अब इस अमाइनो एसिड को जिस, अच्छा क्योंकि अमाइनो एसिड बहुत सारे टाइप के होते हैं सर, इसके टाइप कैसे पता चलेंगे? देखो इस अमाइनो एसिड में हाइड्रोजन तो चेंज नहीं किया जा सकता, ये अमाइन ग्रुप भी चेंज नहीं किया जा सकता, ये कार्बोक्सिलिक एसिड भी चेंज नहीं किया जा सकता, केवल और केवल चेंज किया जा सकता है इस एल्काइल ग्रुप को। अगर इस एल्काइल ग्रुप पर हाइड्रोजन आ जाए तो अमाइनो एसिड चेंज, CH3 आ जाए तो अमाइनो एसिड चेंज, कुछ और आ जाए CH3 CH3 आए तो अमाइनो एसिड चेंज, कुछ भी करोगे तो अमाइनो एसिड चेंज होता जाता है। क्या ये बात समझ में आ रही है? कोई दिक्कत तो नहीं इसके अंदर? तो यहां पर अगर आप किसी भी टाइप का ग्रुप बदलोगे तो आपके अमाइनो एसिड का नाम भी बदल जाएगा। अब यहां पर ग्लाइसिन का मतलब क्या होता है? ग्लाइसिन नाम के अमाइनो एसिड का स्वाद मीठा आता था, इसका नाम क्या आता था? मीठा आ, नाम आता, सॉरी इसका टेस्ट कैसा आता था? मीठा आता था। तो इसको ग्रीक लैंग्वेज में बोला जाने लगा ग्लाइकोस। ग्रीक लैंग्वेज में मीठे को बोलते हैं ग्लाइकोस। अब अगर आपका कोई दोस्त भी मीठे वाली हरकत करता है तो आप उसको ए मीठे ना बोलते हुए उसको ए ग्लाइकोस बोल सकते हैं। तो ग्लाइकोस मतलब स्वीट टेस्ट वाला, इसीलिए इंग्लिश ट्रांसलेशन में इस पर्टिकुलर अमाइनो एसिड को ग्लाइसिन बोला जाने लगा। ग्रीक लैंग्वेज में टायरोस का मतलब होता था, टी वाई आर ओ एस का मतलब होता था चीज, तो चीज के अंदर पाया जाने वाला अमाइनो एसिड का नाम रख दिया गया टायरोसिन। इस प्रकार आपको इनके नाम देखने पड़ते हैं। आइए हम एक बार एनसीईआरटी की टेबल देखें और उसके अंदर की देखें कि कितने टाइप के अमाइनो एसिड्स मौजूद है। ये देखिए, तो ये कुछ हमारे पास में अमाइनो एसिड की लिस्ट आ गई। जैसे यहां पर आप देखिए सबसे पहला अमाइनो एसिड जैसा मैंने आपको नाम बताया था ग्लाइसिन, जो कि मीठा होता है। अब ये ग्लाइसिन के अंदर आप देखो, अपन यहां पर स्ट्रक्चर बना लेते हैं। ये मैंने बनाया कार्बन, ये मैंने बनाया सी ओ ओ एच, ये बनाया मैंने एच, ये बनाया मैंने एन एच टू, और यहां पर अगर आपको याद हो तो मैंने बनाया था आर। अब अगर इस आर की जगह पर, अगर इस आर की जगह पर मैं हाइड्रोजन लगा दूं, मतलब ये आर की जगह पर अगर मैं हाइड्रोजन लगा दूं, तो ये स्ट्रक्चर बन गया आपके ग्लाइसिन नाम के अमाइनो एसिड का।
ग्लाइसिन नाम के अमाइनो एसिड को सिंबल के फॉर्म में लिखा जाता है जी एल वाई, यानी जो तीन लेटर्स होते हैं आपके ग्लाइसिन के वर्ड के स्टार्टिंग के जो तीन लेटर्स हैं उससे इसको डिनोट किया जा सकता है। और अगर आपको एक लेटर में लिखना हो तो आप इसे कैपिटल जी भी बोल सकते हैं। ऐसे अगर आपके पास में एलेनिन आ जाए तो एलेनिन में यहां पर आर की जगह पर सी एच थ्री आ जाता है तो इट बिकम्स एलेनिन। वैसे यहां पर आता है वेलिन, वेलिन में यहां पर क्या आ जाएगा, आर की जगह पर यहां पर सी एच आ जाएगा और यहां पर एक सी एच थ्री कनेक्ट हो जाएगा और यहां पर एक सी एच थ्री कनेक्ट हो जाएगा। देखो लिखा है ना C H C H three whole twice, तो ये कार्बन से आपका एक तो सी एच अटैच हो गया और सी एच से दो सी एच थ्री ये और ये अटैच हो गए, तो ये बन गया आपका वेलेनिन। क्या ये बात समझ में आई? इस प्रकार ल्यूसिन ये वाला कंपाउंड लगने से C H two C H C H two C H three, यानी यहां पर, यानी यहां पर एक चीज और बढ़ गई, यहां पर लग गया सी एच टू और सी एच टू से जुड़ गया C H C H three C H three, तो ये बन गया आपका ल्यूसिन। इस तरीके के आपको अलग-अलग टाइप के यहां पर अमाइनो एसिड्स दिख सकते हैं, ठीक है, कोई परेशानी। इसके अलावा isoleucine, arginine, lysine, glutamic acid, aspartic acid, glutamine, asparagine, है ना, threonine, serine, cysteine, methionine, phenylalanine, tyrosine, tyro, uh, sorry, tryptophan, then histidine and proline. इस तरीके के आपको अमाइनो एसिड्स दिख सकते हैं। अब यहां पर आप एक चीज ऑब्जर्व करेंगे कि यहां पर कुछ-कुछ की जगह पर नाम के ऊपर स्टार लगा हुआ है। किसी किसी के नाम के ऊपर आप देखोगे जैसे यहां स्टार लगा है, ये स्टार लगा है, ये, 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 इनके नामों के ऊपर आपको स्टार नजर आ रहा है। अब ये स्टार का मतलब क्या होता है? ये इसेंशियल अमाइनो एसिड्स होते हैं। कैसे, चलिए इनके बारे में बात करना शुरू करते हैं। नाउ अगर हम अमाइनो एसिड्स के क्लासिफिकेशन की बात करें तो अमाइनो एसिड्स दो तरीके से क्लासिफाई कर सकते हैं। पहला classification is acidic amino acid, basic amino acid and neutral amino acid. पहले अमाइनो एसिड तीन तरीके से क्लासिफाई किए जा सकते हैं depending upon the number of functional group. कौन सा फंक्शनल ग्रुप ज्यादा है। फॉर एग्जाम्पल वो अमाइनो एसिड्स जिसके अंदर अमाइन ग्रुप से ज्यादा COOH ग्रुप मौजूद है वो एसिडिक की कैटेगरी में आ जाएंगे। वो फंक्शनल ग्रुप जिनके अंदर COOH से ज्यादा NH2 ग्रुप, क्योंकि देखो अमाइन ग्रुप बेसिक नेचर का होता है, तो अगर आपके अमाइनो एसिड के अंदर NH2 ग्रुप की मात्रा ज्यादा है और COOH की मात्रा कम है तो वो बेसिक में आ जाएगा। अगर COOH की मात्रा ज्यादा और NH2 की मात्रा कम है तो वो एसिडिक में आ जाएगा। और अगर दोनों की मात्रा बराबर है इक्वल क्वांटिटी तो वो न्यूट्रल के अंदर आ जाएगा। देखो अपन एक बार वापस से पीछे जाकर टेबल के अंदर चेक करते हैं कि कौन सा किस सिचुएशन में आएगा। अब अगर आप यहां पर ऑब्जर्व करो तो यहां वाले पर्टिकुलर कंपाउंड में COOH और NH2 ये एक एक है, यहां पर भी हाइड्रोजन आ गया देखो ग्लाइसिन के अंदर, और यहां पर भी हाइड्रोजन, तो ये न्यूट्रल हो गया, तो ग्लाइसिन आपका न्यूट्रल हो गया। समझ में आ रही बात आप लोगों को? अच्छा, वैसे CH3 भी न्यूट्रल होता है, तो ये भी न्यूट्रल, ये भी न्यूट्रल, ये सब न्यूट्रल की कैटेगरी में आ गए। लेकिन जैसे ही मैं थोड़ा यहां मूव करता हूं और जब मैं जरा आर्जिनिन पर नजर डालता हूं, ये आर्जिनिन, तो आप यहां पर खुद देखें आर्जिनिन के अंदर ये अमाइन ग्रुप मौजूद है, मतलब यहां पर आपका जो कार्बन है इससे एक COOH जुड़ा हुआ है, एक हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, एक NH2 जुड़ा हुआ है, और एक यहां पर आपका जुड़ा हुआ है C, सॉरी यहां पर जुड़ा हुआ है, अम, CH2, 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 NH, C, NH2, double bond NH। अब यहां पर आप देखो एक अमाइन ग्रुप तो ये हो गया, तो एक COH हो गया, एक दूसरे को बैलेंस कर दिया, लेकिन यहां पर ये अमाइन ग्रुप आ गया, ये अमाइन ग्रुप आ गया, ये अमाइन ग्रुप आ गया, तो यहां पर अमाइन ग्रुप की जो है वो नंबर ज्यादा होने की वजह से आर्जिनिन आपका बेसिक कंपाउंड के अंदर आ जाएगा। लेकिन वही जब मेरी नजर इस ग्लूटामिक एसिड पर या एस्पार्टिक एसिड पर पड़ती है तो यहां पर आप देख सकते हो कि आपका जो कार्बन है उससे एक COH कनेक्टेड है, एक हाइड्रोजन है, एक अमाइन ग्रुप है, तो यहां पर दोनों ने बैलेंस कर दिया। लेकिन यहां देखो CH2COH आ गया, यानी यहां पर जो R था उसकी जगह पर यह आ गया, तो अब यहां पर एक नहीं बल्कि दो अमाइन सॉरी एसिड अपने कार्बोक्सिलिक एसिड्स आ गए। तो एक कार्बोक्सिलिक एसिड एक को तो बैलेंस कर देगा, एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर दिया, लेकिन इसका क्या, तो देयरफॉर ये आपके एसिडिक अमाइनो एसिड्स की कैटेगरी में आ गया। क्या बात समझ में आ गया? तो देखो ये, ये लाइसिन बेसिक हो गया, आर्जिनिन बेसिक हो गया, ये एसिडिक हो गया, ये एसिडिक हो गया। देखो यहां पर NH2 है तो ये बेसिक हो गया, फिर ये, ये भी है इनफैक्ट CH2CONH2, ये अमाइड है, और अमाइड किससे बनता है? कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप से, तो ये एसिडिक है। फिर इस तरीके से आपको अलग-अलग यहां पर ग्रुप देखने मिल सकते हैं। तो आपको ये समझ में आ गया कौन सा एसिडिक होगा, कौन सा बेसिक होगा, ओके ग्रेट, और कौन सा न्यूट्रल होगा जब दोनों बराबर होंगे तो। फिर दूसरा क्लासिफिकेशन आता है, पहला किसके बेसिस पर हो गया कि कौन सा फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है, हायर क्वांटिटी में, और कौन सा फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है लोअर क्वांटिटी में, या फंक्शनल ग्रुप इक्वल क्वांटिटी में। और दूसरा, ये हमारी बॉडी में बनते हैं या हमारी बॉडी में नहीं बनते हैं। तो अमाइनो एसिड्स को आप सेकेंड टाइप से कैसे क्लासिफाई कर सकते हो, ये हमारी बॉडी में बनते हैं या नहीं। वो सारे अमाइनो एसिड्स जो नॉन इसेंशियल कहलाते हैं, नॉन इसेंशियल अमाइनो एसिड्स, वो अमाइनो एसिड्स होते हैं जो हमारी बॉडी बना लेती है। भाई जो हमारी बॉडी में खुद बन जाए, जो अमाइनो एसिड्स हमारी बॉडी में खुद बन जाए वो कहलाते हैं नॉन इसेंशियल। इसेंशियल मतलब जिन्हें हमें हमारी डाइट में इन्वॉल्व करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो हमारी बॉडी खुद बनाने की ताकत रखती है, इसीलिए वो हमारे लिए इसेंशियल नहीं है, हमें बाहर से उन्हें लेना नहीं पड़ेगा। तो non essential amino acids which are synthesized in our body. और सेकेंड टाइप होता है essential amino acids. Amino acid दो तरीके के होते हैं, नॉन इसेंशियल, इसेंशियल। इसेंशियल मतलब जो हमारी बॉडी में सिंथेसाइज नहीं होते, जो हमारी बॉडी में सिंथेसाइज नहीं होते उन्हें बोला जाता है इसेंशियल अमाइनो एसिड, क्योंकि वो हमारी बॉडी नहीं बना पा रही है, इसीलिए मुझे उस अमाइनो एसिड को अपने खाने में या सप्लीमेंट के तौर पर इन्वॉल्व करना पड़ेगा। तो यहां पर अगर हम लोग एक बार वापस से हमारी टेबल को ऑब्जर्व करें तो यहां पर आप देखो कि ये स्टार का मतलब बोला हुआ है इसेंशियल अमाइनो एसिड, मतलब हिस्टिडिन हमारी बॉडी खुद नहीं बना सकती, ट्रिप्टोफैन हमारी बॉडी खुद नहीं बना सकती, phenyl aniline, methionine, threonine, sorry threonine, then आपका लाइसिन, आर्जिनिन, आइसोल्यूसिन, ल्यूसिन और वैलिन, ये हमारी बॉडी खुद नहीं बना सकती, इसीलिए हम लोगों को इसे डाइट में इन्वॉल्व करना पड़ेगा। मेरे को जाना पड़ेगा, मेरे को जाना पड़ेगा। समझ में आ गई बात? चलिए अब यहां पर अगर हम लोग बात करें हमारे अमाइनो एसिड्स की, तो amino acids are colourless, colourless होते हैं, क्रिस्टलाइन सॉलिड्स होते हैं, एकदम नमक के दाने की तरह क्रिस्टलाइन दिखेंगे। ये सब के सब वाटर सॉल्युबल होते हैं, बिल्कुल वाटर सॉल्युबल होंगे। कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप है जिसमें O और H है, अमाइन ग्रुप है जिसमें N और H है, तो वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाएंगे, हाई मेल्टिंग पॉइंट होगा इसका, और ये सॉल्ट की तरह बिहेव करेंगे। लेकिन यहां पर कार्बोक्सिलिक एसिड के अंदर एक बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्टर मुझे नजर आता है कि ये जो मेरा कार्बोक्सिलिक एसिड है, इसमें आप देखो ये वाला जो पार्ट है आपका, ये पार्ट आपका एसिडिक नेचर का है, ये पार्ट आपका एसिडिक नेचर का। और एसिड्स क्या करते हैं? Acids are basically proton donors. Acids क्या करते हैं? वो प्रोटॉन डोनेट करते हैं। और आपका जो NH2 group है, आप देखो इसके पास में लोन पेयर मौजूद है, तो ये लोन पेयर होने की वजह से एक प्रकार से ल्यूइस बेस की तरह बिहेव करता है। तो यहां पर क्या होगा, <clears throat> अपनी प्रॉपर्टी के चलते ये वाला COOH अपने इस प्रोटॉन को रिलीज कर देगा। ये क्या करेगा, अपने इस प्रोटॉन को रिलीज कर देगा। अब जब ये प्रोटॉन रिलीज होगा तो क्या होगा, तो ये प्रोटॉन के रिलीज होते ही ये इस लोन पेयर पर जाकर अटैक कर जाएगा, मतलब ये इस प्रोटॉन को ये एक्सेप्ट कर लेगा। यानी ये प्रोटॉन का डोनेट होना और इसका प्रोटॉन को एक्सेप्ट करना, ये एक ही मॉलिक्यूल के अंदर चल रहा है, ये एक ही मॉलिक्यूल के अंदर अंदर चल रहा है मेरे प्यारे बच्चों। तो इस वजह से अब आपको स्ट्रक्चर कुछ ऐसा दिखने लगेगा कि इस पर्टिकुलर एरिया पर COO नेगेटिव वाला पार्ट आ जाएगा और ये NH3 पॉजिटिव वाला पार्ट आ जाएगा। तो एक ऐसा मॉलिक्यूल, एक ऐसा मॉलिक्यूल जिसमें एक एंड पर प्रोटॉन डोनर हो, एक एंड पर प्रोटॉन एक्सेप्टर हो, जो प्रोटॉन डोनेट करने के बाद नेगेटिव चार्ज ले ले, जो प्रोटॉन एक्सेप्ट करने के बाद पॉजिटिव चार्ज ले ले, ऐसे आयन को बोला जाता है zwitter ion. Such ions are called as zwitter ion. तो प्रोटॉन्स डोनेट करना और एक्सेप्ट करना within a single molecule and occupies negative and positive charge, उस मॉलिक्यूल को ज्विटर आयन बोलेंगे। यानी आपके अमाइनो एसिड्स के पास में ज्विटर आयन बनाने की कैपेबिलिटी होती है। और जब आपका अमाइनो एसिड इस तरीके से ज्विटर आयन बनाता है तो ज्विटर आयन के फॉर्म में ये अमाइनो एसिड एम्फोटेरिक बिहेव करेंगे। एम्फोटेरिक का मतलब होता है एसिड बेस दोनों की तरह बिहेव करना। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अगले पॉइंट को यहां पर डिस्कस करते हैं। आपके जितने भी अमाइनो एसिड्स होते हैं वो सब के सब ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं। नाउ सर ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं ये आपको कैसे मालूम? देखो ये मेरा कार्बन, यहां पर एक COOH नाम का फंक्शनल ग्रुप, यहां पर एक NH2 नाम का फंक्शनल ग्रुप, यहां पर एक H और यहां पर एक R। अब आप देखो आपका ये वाला कार्बन, ये वाले कार्बन के पास में एक, दो, तीन और चार, चारों अलग-अलग ग्रुप्स मौजूद हैं। तो चारों अलग-अलग ग्रुप्स मौजूद होने की वजह से ये जो आपका कार्बन है ये एसिमेट्रिक कार्बन हो गया।
और जब भी किसी कार्बन के पास में एसिमेट्री होती है वो ऑप्टिकल एक्टिव होता है। लेकिन यहां पर एक ट्विस्ट है, एक ग्लाइसिन नाम का आपका अमाइनो एसिड, ग्लाइसिन नाम का अमाइनो एसिड के अंदर क्या होता है, ग्लाइसिन नाम के अमाइनो एसिड में जो आर होता है वहां पर आपको एच रखना पड़ता है, यानी यहां पर आपका एच होगा। अब यहां पर एच आ जाने की वजह से दो ग्रुप एक जैसे हो गए, दो ग्रुप एक जैसे होने की वजह से अब ये कार्बन एसिमेट्रिक नहीं रहा, ये कार्बन ने अपनी एसिमेट्री लूज कर दी। इसीलिए ये वाला जो आपका अमाइनो एसिड है, ये अमाइनो एसिड अब यहां पर ऑप्टिकली इनएक्टिव कैटेगराइज किया जाएगा। There is only one amino acid which is optically inactive, जो ऑप्टिकली एक्टिव नहीं है वो कौन सा है, वो है आपका ग्लाइसिन। अब ये क्या हो गया, समझ में आई बात मेरे प्यारे बच्चों? क्या इसके अंदर कोई दिक्कत, किसी भी तरीके की कोई परेशानी? पक्का? चलिए अब यहां पर हम लोग बात करते हैं जो आपके अमाइनो एसिड्स होते हैं, अगेन स्ट्रक्चर वाइज ये डी और एल फॉर्म में पाए जाते हैं, यानी कि आप लोग समझ ही गए डेक्स्ट्रो रोटेटरी एंड लीवो रोटेटरी। लेकिन जो लीवो रोटेटरी अमाइनो एसिड्स होते हैं वो मोस्ट अकरिंग होते हैं नेचर में, सबसे ज्यादा वो नेचर में अकरिंग होते हैं। अच्छा, उसके अलावा एक बात और बता दूं, ये कैपिटल डी और कैपिटल एल है, मतलब ये नोटेशंस हैं, ये ऑप्टिकल एक्टिविटी को शो नहीं करता, ये शो करता है नोटेशन को। याद करो हमने अपने ग्लूकोज के अंदर, फ्रुक्टोज के अंदर भी कैपिटल डी और कैपिटल एल को ग्लिसरल्डिहाइड से कंपेयर किया था। स्मॉल डी यानी कि डेक्स्ट्रो रोटेटरी एंड स्मॉल एल मतलब लीवो रोटेटरी। तो यहां पर कैपिटल डी और कैपिटल एल का मतलब है ये कैपिटल डी और कैपिटल एल फॉर्म में भी, नोटेशन के फॉर्म में भी डिनोट किए जा सकते हैं, जिसमें कैपिटल एल फॉर्म सबसे ज्यादा होता है। अब ये जो कैपिटल एल अमाइनो एसिड होता है ये कैसे पता चलता है? ये ऐसे पता चलता है कि इनके अंदर जो अमाइन वाला ग्रुप होता है ये हमेशा आपको थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर में लेफ्ट साइड मिलेगा, यानी वो अमाइनो एसिड जिनके अंदर आपको अमाइन ग्रुप लेफ्ट साइड मौजूद मिले, लेफ्ट साइड प्रेजेंट मिले, उसको बोलेंगे एल अमाइनो एसिड, और जिसके अंदर अमाइन ग्रुप राइट साइड मिले उसको बोलेंगे डी अमाइनो एसिड। ठीक है, कोई परेशानी इसके अंदर? चलिए अब यहां पर अगर हम बात करें अमाइनो एसिड्स के आगे फर्दर स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन की, कि भैया प्रोटीन का स्ट्रक्चर कैसे बनता है, तो आप यहां पर देखेंगे कि लेट से आपके पास में एक अमाइनो एसिड आ गया ग्लाइसिन, एक अमाइनो एसिड हमने कौन से ले लिया, ग्लाइसिन, और दूसरा अमाइनो एसिड लेट से हम लोगों ने ले लिया यहां पर एनिलिन, एलेनिन ले लिया, ये एलेनिन है, ये ग्लाइसिन है। तो ग्लाइसिन के COOH में से OH और आपके एलेनिन के NH2 में से एक हाइड्रोजन, तो इसका एक हाइड्रोजन और इसका OH वाटर बन के बाहर एलिमिनेट हो गए। तो अब यहां पर NH2 CH2 CO बचा और यहां पर आपका COOH C CH2 और यहां पर बचा आपका NH। ये दोनों कंबाइन होकर ये जो इनके बीच में नया बॉन्ड बना आफ्टर रिमूवल ऑफ वाटर, इस बॉन्ड को नाम दिया जाता है पेप्टाइड लिंकेज। इस बॉन्ड को क्या नाम दिया जाता है? Peptide linkage. क्या ये बात समझ में आ गई मेरे प्यारे बच्चों? तो आपने यहां पर क्या देखा कि यहां पर आपका ग्लाइसिन, और एक बार इसको चेक कर लेते हैं कि क्या ये एलेनिन है। आ, हाँ, ये आपका एलेनिन है। तो आपका ग्लाइसिन और आपका एलेनिन, ये आपके दो फंक्शन अमाइनो एसिड्स एक दूसरे के साथ कंबाइन हुए, इनके बीच में एक पेप्टाइड लिंकेज बना। तो इस टाइप के स्ट्रक्चर को बोला जाएगा डायपेप्टाइड लिंकेज। इस तरीके के कंपाउंड्स को क्या बोला जाएगा? डायपेप्टाइड। यानी अब ये क्या बन गया? ये बन गया आपका डायपेप्टाइड। अब सर ये डायपेप्टाइड का मतलब क्या है? डाय मतलब टू, पेप्टाइड मतलब अमाइनो एसिड्स। तो जब दो अमाइनो एसिड्स एक पेप्टाइड लिंकेज से जुड़कर, ये दो अमाइनो एसिड्स एक पेप्टाइड लिंकेज से जुड़कर एक नया स्ट्रक्चर बनाते हैं, एक नया मॉलिक्यूल बनाते हैं, उसको डायपेप्टाइड बोला जाएगा। डायपेप्टाइड में दो अमाइनो एसिड्स एक दूसरे के साथ में जुड़े हुए होते हैं बाय अ पेप्टाइड लिंकेज। अच्छा, इसका नाम क्या बोलेंगे? Glycyl alanine, glycyl alanine, glycyl alanine. Glycyl alanine क्यों? ग्लाइसिल वर्ड आया ग्लाइसिन से एंड एलेनिन वर्ड आया एलेनिन से, तो ग्लाइसिल एलेनिन, ग्लाइसिन था वो, ये एलेनिन था, दोनों को कंबाइन कर दिया। इसी प्रकार अगर मान लीजिए ऐसे दो नहीं बल्कि एक, दो और तीन अमाइनो एसिड जुड़ जाएं तो उसको बोलेंगे ट्राइपेप्टाइड। अगर चार अमाइनो एसिड जुड़ जाएं तो उसको बोलेंगे टेट्रापेप्टाइड। अगर एक, दो, तीन, चार, पांच ऐसे पांच अमाइनो एसिड जुड़ जाएं तो उसको बोलेंगे पेंटापेप्टाइड। छह अमाइनो एसिड जुड़ जाएं तो उसको बोलेंगे हेक्सापेप्टाइड। और अगर आपके सौ या सौ से ज्यादा अमाइनो एसिड्स एक दूसरे के साथ जुड़ जाएं और उनका मॉलिक्यूलर मास थाउजेंड एएमयू के ऊपर चला जाए तो उसे फिर प्रोटीन बोला जाने लगता है।
तो प्रोटीन का फॉर्मेशन कब होता है? जब 100 या 100 से ज्यादा ऐसे अमाइनो एसिड्स जुड़े और इनका मास 1000 AMU के ऊपर चला जाए, तब उसे प्रोटीन बोला जाता है। लेकिन एक बात मैं आपको बताऊं, यहां पर एक ट्विस्ट है, इंसुलिन आपने नाम सबने सुना होगा, इंसुलिन नाम आप सबने सुना होगा। इंसुलिन हमारी बॉडी में बनता है पेनक्रियास के अंदर, जहां से हमारी बॉडी के अंदर जो हम ग्लूकोज खाते हैं उसको हर सेल तक पहुंचाने का काम इंसुलिन करता है। मतलब इंसुलिन वो आदमी है जो गेट को ठोकेगा, ठक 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 ठक। इंसुलिन हर सेल के गेट को ठोकता है, ठक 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 ठक, जिसकी वजह से सेल अपना गेट खोलता है और जैसे ही गेट खुलता है इंसुलिन हट जाता है और ग्लूकोज को बोलता है चलो अंदर सेल के, तो वो ग्लूकोज को हर सेल के अंदर पहुंचाता है जहां से हमें एनर्जी मिलती है। तो जिन्हें डायबिटीज हो जाता है उनकी बॉडी में इंसुलिन का लेवल कम हो जाता है, तो इंसुलिन का लेवल कम हो जाएगा तो सेल के दरवाजे खुलेंगे नहीं और ब्लड के अंदर ग्लूकोज घूमता रहेगा तो आपको डायबिटीज हो जाएगी। तो इंसुलिन बेसिकली एक प्रोटीन है, लेकिन प्रोटीन के अंदर तो आपको सिखाया गया कि 100 से ज्यादा अमाइनो एसिड्स होने चाहिए। हाँ ऐसा है, लेकिन इंसुलिन एक ऐसा एक्सेप्शनल केस है जिसके अंदर केवल 51 अमाइनो एसिड्स हैं, लेकिन उसके बावजूद इंसुलिन को एक प्रोटीन कंसीडर किया जाता है। क्यों? क्योंकि इंसुलिन का जो स्ट्रक्चर होता है, इंसुलिन का जो कंफॉर्मेशन होता है वो बिल्कुल वेल डिफाइंड होता है, जस्ट लाइक प्रोटीन। यानी प्रोटीन का जैसा ओरिजिनल स्ट्रक्चर होता है, प्रोटीन का जैसा ऑथेंटिक स्ट्रक्चर होता है, वैसा का वैसा स्ट्रक्चर इस इंसुलिन का भी होता है, इसीलिए इसे प्रोटीन माना जाता है। अदरवाइज है तो ये भी एक प्रकार का पॉलीपेप्टाइड। कुछ कुछ जगह पर आप एक वर्ड इस्तेमाल करेंगे पॉलीपेप्टाइड। पॉलीपेप्टाइड मतलब मैनी अमाइनो एसिड्स। पॉलीपेप्टाइड का मतलब क्या होगा? There are many amino acids. Poly मतलब मैनी एंड पेप्टाइड्स मतलब अमाइनो एसिड्स। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो, अगर हम लोग यहां पर proteins के क्लासिफिकेशन की गाइस यहां पर बात करें तो हमारा जो प्रोटीन है वो दो तरीके का होता है। पहला होता है फाइब्रस एंड दूसरा होता है ग्लोब्यूलर। अब देखो, फाइब्रस नाम से समझ में आ रहा है, लंबा लंबा रेशेदार। फाइब्रस है ना जिसके लंबे लंबे रेशे हों। जैसे ये देखो हमारा माइक, इसमें आपको फाइबर्स नजर आ रही है, बिल्कुल स्ट्रेट फाइबर। ये हमारे बाल, ये रेशेदार है, फाइब्रस है। तो बेसिकली ये प्रोटीन है fibre like structure and are formed when polypeptide chain runs parallel and held together by hydrogen bond and disulfide bond. समझे बात को? देखो यहां पर क्या होता है कि आपकी एक पॉलीपेप्टाइड चेन, पॉलीपेप्टाइड चेन कैसे बनेगी, बहुत सारे अमाइनो एसिड्स जब एक दूसरे के साथ में पेप्टाइड लिंकेज करके जुड़ेंगे तो, जैसे मान लो ये आपका ग्लाइसिन है, ग्लाइसिन ने एलेनिन के साथ में एक डाइपेप्टाइड लिंकेज बना दिया, फिर तुम्हारा ग्लाइसिन आ गया, फिर तुम्हारा एलेनिन आ गया, फिर तुम्हारा वैलेनिन आ गया, फिर तुम्हारा आइसोवैलेनिन आ गया, फिर तुम्हारा ग्लाइसिन आ गया। ये तुम्हारी एक पॉलीपेप्टाइड की चेन हो गई। अब इसके साथ में पैरेलल में मान लो एक और चेन चल रही है, एलेनिन, ग्लाइसिन, वैलेनिन, आइसोवेलिन, फिर वैलिन, फिर तुम्हारा ग्लाइसिन, फिर तुम्हारा एलेनिन। अभी तुम्हारी दो लंबी लंबी चेन चल रही है। अब इन दोनों लंबी लंबी चेन में मान लो यहां पर इन दोनों के बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग डेवलप हो जाए, इनके बीच में डाइसल्फाइड लिंकेज आ जाए, डाइसल्फाइड लिंकेज आ जाए, हाइड्रोजन बॉन्ड आ जाए, हाइड्रोजन बॉन्ड आ जाए, डाइसल्फाइड लिंकेज आ जाए, तो इस तरीके से आपको मिलता है फाइब्रस प्रोटीन। ऐसे लंबी लंबी चेन एक दूसरे के पैरेलल चलती है, तो इस तरीके के proteins को बोलते हैं फाइब्रस proteins. ठीक है, ये कहां कहां पाया जाता है? किरेटिन नाम का प्रोटीन जो कि हमारे हेयर में होता है, वुल में होता है, सिल्क में होता है। I am माया ओ, नॉट माया ओ, इट्स मायोसिन, जो कि मसल्स के अंदर होता है। वहीं अगर हम लोग बात करें ग्लोब्यूलर प्रोटीन की, देखो नाम से समझ में आ रहा है ग्लोब्यूलर मतलब गोल, गोल हो जाना। तो बेसिकली जो चेन ऑफ पॉलीपेप्टाइड्स है it coils around to give spherical shape, समझे? मतलब क्या हुआ कि ये जो आपकी ग्लाइसिन नाम की चेन है, जैसे मान लो ये एलेनिन है, अब ऐसा कुछ हो जाए, अब इसके अंदर ऐसा कुछ हो जाए कि ये इस प्रकार से कॉइल्ड अप हो जाए ये, तो ये क्या बन गया आपका टेक्निकली, ये था ग्लोबुलर प्रोटीन का इसने स्ट्रक्चर ले लिया, यानी कॉइल्ड हो गई। मतलब ये जो लंबी चेन चल रही थी ये इस तरीके से ऐसी कॉइल हो गई, इसके बीच में ये ऐसी गुड़ी मुड़ी हो गई, ये मतलब घुंघराले बाल के घुंघरू टूट, वैसे घुंघराले बाल वो आपने देखे होंगे ना हीरोइन के, कौन से हीरोइन है यार इसके, वो कंगना रनआउट, नहीं रनआउट नहीं, क्या बोलते हैं, रानावत, जो भी है, कंगना, वो कंगना रनावत के बाल कैसे घुंघराले हैं, वैसे वो सानिया मल्होत्रा दंगल वाली, इनके बाल कर्ली हेयर है, तापसी पन्नू, इनके बाल कैसे कर्ली हेयर है, तो कर्ली हेयर हो जाते हैं। समझ में आ रही बात आपको? तो ये ग्लोबुलर प्रोटीन जैसे दिखते हैं वो। अच्छा, जितने भी ग्लोबुलर प्रोटीन है सब वाटर सॉल्युबल होते हैं। इंसुलिन, एल्ब्यूमिन इसका एग्जाम्पल है। अगर हम प्रोटीन के स्ट्रक्चर की बात करें, देखिए यहां पर क्लासिफिकेशन की बात नहीं कर रहे हैं, यहां प्रोटीन के स्ट्रक्चर की बात करें तो प्रोटीन का स्ट्रक्चर आपको चार टाइप से नजर आ सकता है। पहला is the primary structure. Structure of protein में पहला स्ट्रक्चर कौन सा आता है? Primary structure. It is a sequence of a chain of a amino acid. Sidhi chain दिखाई देती है आपको।
अमाइनो एसिड्स की एक सीधी चेन, यानी एक पॉलीपेप्टाइड की सीधी चेन, ये एकदम सीधी लंबी चेन, यानी तुम्हारी दाल में से एकदम सीधा बाल निकले, एकदम सीधा बाल, तो सीधा बाल का स्ट्रक्चर इमेजिन करो, वो बाल नहीं वो प्रोटीन है, एकदम सीधा स्ट्रेट लंबा chain, that is your primary protein. ऐसे proteins के स्ट्रक्चर को हम प्राइमरी प्रोटीन बोलते हैं। दूसरा is the secondary sequence of amino acids are lined by hydrogen bonding, यानी एक सीक्वेंस, ये दूसरा सीक्वेंस, ये ऐसे बहुत सारे लंबे लंबे अमाइनो एसिड्स एक दूसरे के साथ में इस तरीके से बाइंड कर जाएं, तो ये आपके सेकेंडरी स्ट्रक्चर को फॉर्म करते हैं। Tertiary structure occurs when attraction are present between alpha helix and pleated sheets. मतलब जैसे तुम्हारी जो लंबी चेन चल रही है, अब यहां पर आपको पता है कि लंबी चेन में क्या होगा भाई, यहां पर हो सकता है एलेनिन हो, हो सकता है यहां पर एलेनिन हो, हो सकता है यहां पर ग्लाइसिन हो, हो सकता है यहां पर वैलिन हो, हो सकता है यहां पर आइसोवैलेनिन हो, हो सकता है यहां पर एलेनिन हो। अब यहां पर क्या हुआ, एलेनिन और ग्लाइसिन के बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग डेवलप हो गई, तो क्या हुआ, अब ये स्ट्रक्चर ऐसा हो कि ये ऐसा कॉइल्ड हो गया, यहां पर आपको कॉइलिंग नजर आ रही है, मतलब यहां पर मौजूद एलेनिन ने यहां पर मौजूद ग्लाइसिन के साथ में हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर ली, यहां पर मौजूद वेलेनिन ने यहां पर मौजूद ग्लाइसिन के साथ में हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर ली, यहां पर मौजूद ग्लाइसिन ने यहां पर मौजूद लाइसिन के साथ में हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर ली। तो ये इस तरीके से ऐसे कॉइलिंग हो जाती है, ये इस तरीके की आपको यहां पर कॉइलिंग होती हुई नजर आएगी, और इसको बोलते हैं अल्फा हेलिक्स। क्या बोलते हैं मेरे प्यारे बच्चों? Alpha helix. और कई बार क्या होता है कि जैसे आपका रुमाल घड़ी हो जाता है, ये देखो ये ये हमारा रुमाल है, अब मान लो रुमाल ऐसा घड़ी हो जाए, देखो ये ऐसा, फिर ये ऐसा, फिर ये ऐसा, फिर ये ऐसा, मतलब ऐसे इनकी प्लीट्स बन जाए। ये जैसे साड़ियों में प्लीट्स बनाती है ना आपकी मम्मियां, आपने देखा होगा साड़ियां पहनते हुए उनको, ये इस तरीके की जब प्लीट्स बन जाती है, ये इस तरीके की, ये तो ये जो प्लीटेड स्ट्रक्चर्स हैं, ये एक फोल्ड, फिर उसके पास में दूसरा फोल्ड, फिर उसके पास में तीसरा फोल्ड, ये इस तरीके के जो फोल्ड्स आ जाते हैं, ये ये देखो, ये इस तरीके के जो फोल्ड्स आ जाते हैं, ये इसको प्लीटेड स्ट्रक्चर्स बोलते हैं। ये तो कई बार प्रोटीन के ऐसे लंबे लंबे फाइबर्स एक ऐसे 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 प्लीटेड फॉर्म में आ जाते हैं, this is the pleated form. समझ में आ रही बात? तो जब यहां पर कॉइलिंग हो जाती है तो आपको यहां पर इस तरीके के हेलिक्स या प्लीटेड स्ट्रक्चर दिखाई देते हैं। और अगर मैं बात करूं क्वाटरनरी स्ट्रक्चर की, तो यहां पर ये बहुत ज्यादा गुत्थम गुत्थी, जैसे कि एक एक टर्शरी ऐसा आ गया, फिर ये इसमें एक सेकेंडरी आ गया, फिर ये इसमें एक सेकेंडरी आ गया, फिर इसमें कुछ प्राइमरी आ गए। ये इस तरीके का गॉश पॉश हॉश पॉश स्ट्रक्चर जो होता है ये आपके क्वाटरनरी का होता है। एक बार अगर मैं आपको यहां पर एनसीईआरटी के अंदर इसको दिखाने की कोशिश करूं तो आपको थोड़ा और क्लैरिटी आएगी आई थिंक। यहां पर अगर हम देखें इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो ये देखिए, ये देखिए, ये आपका प्राइमरी स्ट्रक्चर बिल्कुल सीधा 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 सीधा, ये आपका सेकेंडरी स्ट्रक्चर हल्के हल्के इसके अंदर हेलिक्स आ गए देखो, ये आपका टर्शरी स्ट्रक्चर और ज्यादा कॉइल्ड अप हो गया, और ये आपका क्वाटरनरी, क्वाटरनरी में देखो आपका टर्शरी भी दिख रहा है आपको, ये आपको ऐसे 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 देखो सेकेंडरी भी दिख रहा है आपको, कुछ प्राइमरी भी दिख रहा है। तो क्वाटरनरी स्ट्रक्चर और ज्यादा कॉम्प्लेक्स होता है। समझ में आ रही बात मेरे प्यारे बच्चों? ये इस तरीके से, ये देखो क्वाटरनरी स्ट्रक्चर बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स है, बिल्कुल गुत्थम गुत्थी हो गई है। टर्शरी में थोड़ी कम है, सेकेंडरी में थोड़ी कम है, और सिंगल में बिल्कुल सीधा है प्राइमरी में। समझ में आ गई बात? तो इस तरीके के आपके अलग अलग स्ट्रक्चर्स होते हैं, इनको एक बार जरा ध्यान से ऑब्जर्व कर लेंगे एनसीईआरटी से भी, और अगर नहीं करना तो बस ये ठीक है। और अगर मैं इस स्ट्रक्चर को ठीक से बनाऊं तो ये हल्के से हेलिक्स आ जाते हैं, ये तुम्हारा सेकेंडरी स्ट्रक्चर हो जाएगा अमाइनो एसिड्स का। और ये क्यों होता है? क्योंकि यहां पर मौजूद अमाइनो एसिड और यहां पर मौजूद अमाइनो एसिड में अट्रैक्शन हो जाता है, यहां पर मौजूद यहां पर मौजूद अमाइनो एसिड में स्ट्रक्चर में अट्रैक्शन हो जाता है। इससे इधर आएंगे टर्शरी में तो अट्रैक्शन ज्यादा होगा, और इधर आएंगे तो अट्रैक्शन बहुत ज्यादा होगा अमाइनो एसिड्स के बीच में। अगला टॉपिक आता है डीनेचरेशन ऑफ प्रोटीन। प्रोटीन का अपने नेचर को लूज कर देना। देखो प्रोटीन नेचुरली बहुत ज्यादा कॉइल्ड होता है, आपको अपनी बॉडी में सेकेंडरी, टर्शरी या क्वाटरनरी टाइप के proteins मिलेंगे, लेकिन जब प्रोटीन जो होता है वो अपना खुद का एक यूनिक थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर कैरी करता है। आप यहां पर खुद देख रहे हो हर प्रोटीन का अपना एक यूनिक थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर है। तो जब ये प्रोटीन अपने यूनिक थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर को लूज करना चालू कर दे, किसकी वजह से? फिजिकल चेंजेस जैसे कि टेम्परेचर में बदलाव, केमिकल चेंजेस जैसे कि पीएच में बदलाव। तो फिजिकल चेंजेस जैसे टेम्परेचर और केमिकल चेंजेस जैसे कि पीएच, जब ये प्रोटीन के आसपास के एनवायरनमेंट में इस तरीके का चेंज आने लगता है तो प्रोटीन के अंदर मौजूद, आप यहां पर खुद देख रहे हो कि यहां पर मौजूद एक अमाइनो एसिड और यहां पर मौजूद एक अमाइनो एसिड में बहुत ज्यादा अच्छी हाइड्रोजन बॉन्डिंग डेवलप हो गई है। अब अगर यह हाइड्रोजन बॉन्डिंग पीएच या टेम्परेचर की वजह से टूट जाए तो ये स्ट्रक्चर खुल जाएगा। ये यहां पर आपको ये जो कॉइलिंग दिख रही थी, अब यहां पर अगर ये बॉन्ड ही टूट जाए तो ये कॉइलिंग खुल जाएगी।
ये कॉइलिंग ओपन हो जाएगी, क्योंकि यहां का जो हाइड्रोजन बॉन्ड अगर ये टूट गया तो फिर ये घुमाव खत्म हो जाएगा और ये एक लंबा थ्रेड बन जाएगा। तो यहां पर क्या होता है कि बिकॉज ऑफ टेम्परेचर या पीएच जो हाइड्रोजन बॉन्ड्स होते हैं वो डिस्टर्ब हो जाते हैं और आपके जो ग्लोब्यूलर proteins के अंदर जो ग्लोब्यूल्स बने हुए हैं, जो हेलिक्स हैं, जो गुटलियां बनी हुई है, जो वो एक दूसरे के साथ में ऐसे गुत्थम गुत्थी में पड़े हुए हैं, वो धीरे धीरे अनफोल्ड होने लगती हैं। जो आपके हेलिक्स होते हैं, यानी जो आपके से कर्व्स होते हैं, घुमाव होते हैं स्प्रिंग जैसे, वो अनकॉइल्ड होने लगते हैं, यानी वो कम होने लगते हैं, वो अल्टीमेटली स्ट्रेट हो जाते हैं। और जब प्रोटीन अपने हेलिक्स या अपने ग्लोब्यूल्स को खोल कर खोल के रख देता है, अनफोल्ड कर लेता है, वो प्रोटीन अपनी बायोलॉजिकल एक्टिविटी को लूज कर देता है। क्योंकि प्रोटीन प्रोटीन की तरह एक पर्टिकुलर टाइप के प्रोटीन की तरह क्यों बिहेव कर रहा है, उसके थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर की वजह से। अब जब वो अपना थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर ही खो देगा तो प्रोटीन अपना काम जो रहेगा वही खो देगा। अब प्रोटीन काम का ही नहीं रहेगा। प्रोटीन जिस स्ट्रक्चर में हमारी बॉडी में मौजूद है वो उसी स्ट्रक्चर में रहना चाहिए, तो वो अपनी बायोलॉजिकल एक्टिविटी लूज कर देगा और उसे बोला जाता है डीनेचरेशन ऑफ प्रोटीन। अगर एक प्रोटीन नॉर्मली आपकी बॉडी में मौजूद है और एक नॉर्मली अपनी बायोलॉजिकल एक्टिविटी परफॉर्म कर रहा है तो ऐसे प्रोटीन को नेटिव प्रोटीन बोला जाता है। यानी इमेजिन करो तुम्हारे पास में एक मुर्गी का अंडा है, तो मुर्गी के अंडे के अंदर अभी नेटिव प्रोटीन है, लेकिन उस अंडे को हम बॉईल कर देते हैं। बॉईल करना मतलब उसका टेम्परेचर बढ़ाना। तो आप देखते हो कि अंडा अगर कच्चा है और वो जमीन पे गिर जाए तो फूट जाता है, मतलब अंदर लिक्विड भरा हुआ है। लेकिन जैसे ही आप उसे गर्म पानी में बॉईल कर देते हैं तो क्या होता है, वो सेमी सॉलिड जेली जैसा फॉर्म ले लेता है। मतलब वहां पर प्रोटीन ने अपनी बायोलॉजिकल एक्टिविटी लूज कर दी है, प्रोटीन ने अपना नेचर बदल दिया है। टेम्परेचर की वजह से अंडे के अंदर जो प्रोटीन था उसके अंदर जो ग्लोब्यूल्स थे, जो हेलिक्स थे, हाइड्रोजन बॉन्डिंग या डाइसल्फाइड लिंकेज की वजह से वो टूट गए हैं और अब वो अनकॉइल हो गया है, वो प्रोटीन लंबे लंबे थ्रेड्स में कन्वर्ट हो गया है। इसीलिए अंडा लिक्विफाई से सॉलिडिफाई हो गया, थोड़ा सा जेली जैसा हो गया। तो अंडे का उबल जाना भी एक प्रकार का डीनेचरेशन ऑफ प्रोटीन का ही हिस्सा है। लेकिन आप कुछ भी कर लो, प्राइमरी स्ट्रक्चर कभी चेंज नहीं होता। भाई प्राइमरी स्ट्रक्चर तो लंबा अमाइनो एसिड की चेन है, वो कभी चेंज नहीं होगा। सेकेंडरी, टर्शरी, इनफैक्ट क्वाटरनरी, ये सब डिस्ट्रॉय हो सकते हैं, लेकिन प्राइमरी हमेशा इंटैक्ट रहता है। ठीक है, चलिए अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, which is enzymes. Now what are enzymes? मेरे प्यारे बच्चों, Enzymes क्या होते हैं? Enzymes are naturally occurring simple और कॉन्जुगेटेड प्रोटीन यानी Enzymes भी प्रोटीन का ही एक टाइप है जो हमारी बॉडी के अंदर अलग-अलग टाइप की केमिकल रिएक्शन को कैटेलाइज करने का काम करता है। यानी हमारी बॉडी के अंदर, क्या आपको पता है, जैसे आप एक बार अच्छा खाना खा लो दोपहर में, दाल चावल सब्जी रोटी, स्टार्टर में chilli paneer, Manchurian, hakka noodles, masala papad, सलाद, रायता, लस्सी, छाछ, कस्टर्ड, बाद में brownie with ice cream, gulab jamun, बढ़िया एक अच्छा मील खाओ आप, लंच करो और आपको पता चला कि अरे बाप रे, मोदी जी ने बोल दिया कि आज से दोपहर दो बजे के बाद से तुम्हारी बॉडी में जितने भी Enzymes हैं वो काम करना बंद कर देंगे। मतलब तुम्हारे माउथ का सलाइवरी अमाइलेस, तुम्हारे स्टमक का जो पेप्सिन है, जितने भी और आपके Enzymes हैं जो आपके बॉडी में डाइजेशन के लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, वो सब इन इफेक्ट, वो सब अपना इफेक्ट बंद कर दें, इफेक्टलेस हो जाएं। तब आपको वो खाना जो आपने दोपहर में खाया था वो डाइजेस्ट करने के लिए 48 इयर्स का टाइम लग जाएगा। जो खाना आप दोपहर में खाने के बाद रात में 8-9 बजे फिर ढूंढने लग जाते हो क्या खाऊं क्या खाऊं क्या खाऊं, यानी 6 घंटे के अंदर अंदर तुम्हारा पूरा का पूरा खाना डाइजेस्ट हो जाता है। अगर Enzymes हमारी बॉडी से निकाल दिए जाएं या अगर उनका इफेक्ट खत्म कर दिया जाए तो आपके उस एक बार के खाने को पचाने के लिए बॉडी को 48 इयर्स लग जाएंगे। तो समझ रहे हो Enzymes कितने इंपॉर्टेंट है हमारी बॉडी के लिए। तो ये क्या हो रहा है, डाइजेशन और कुछ नहीं, एक प्रकार की केमिकल रिएक्शन है जो कि बड़े-बड़े कॉम्प्लेक्स बायोमोलिक्यूल्स को उनके छोटे पार्ट में तोड़ती है। भाई तुम राइस के साथ स्टार्च खा रहे हो, वो स्टार्च हमारी बॉडी में जाकर अल्टीमेटली ग्लूकोज में कन्वर्ट हो रहा है। तो आपको तो मालूम है कि स्टार्च बनाने के लिए ग्लूकोज ही चाहिए। आ रही है बात समझ में? तो वो जो ग्लूकोज है वो हमारी बॉडी में बन कैसे रहा है? स्टार्च को तोड़ के। तो हमारी बॉडी केमिकल रिएक्शन ही तो कर रही है भाई, स्टार्च को केमिकली तोड़ रही है, यही तो हो रहा है हमारी बॉडी में, है ना। अच्छा, प्रोटीन खाते हो तो हमारी बॉडी प्रोटीन तोड़ती है, अमाइनो एसिड्स बनाती है और फिर वो अमाइनो एसिड्स को हमारी मसल्स तक पहुंचाती है, हमारे बॉडी के अलग-अलग पोर्शंस तक पहुंचाती है जहां जहां प्रोटीन की जरूरत होती है। तो हमारी बॉडी क्या करती है, बड़े कॉम्प्लेक्स बायोमोलिक्यूल्स को उनके सबसे स्मॉलेस्ट पार्ट में तोड़ने का काम करती है, केमिकल रिएक्शन करती है। और इस केमिकल रिएक्शन को कैटेलाइज करना यानी इसका रेट इंक्रीज करने का काम कौन करता है, एंजाइम। एंजाइम जो खुद नेचर में प्रोटीन है।
इनफैक्ट जितने भी Enzymes हैं, ऑलमोस्ट सारे नहीं, ऑलमोस्ट वो ग्लोब्यूलर प्रोटीन होते हैं। ये इतने ज्यादा स्पेसिफिक नेचर के होते हैं कि अगर आपकी बॉडी में फॉर एग्जांपल सलाइवरी अमाइलेज नाम का एक एंजाइम जो हमारे सलाइवा यानी थूक में होता है, माउथ में होता है, इसका काम केवल और केवल स्टार्च को छोटे फॉर्म में तोड़ना होता है। समझ में आ रही बात आपको? तो ये उसके अलावा और कहीं काम नहीं करेगा। ये ग्लूकोज को डाइजेस्ट करने में या सुक्रोज को ग्लूकोज में कन्वर्ट करने में या तुम्हारे प्रोटीन को डाइजेस्ट करने में रोल प्ले नहीं करेगा। ठीक उसी तरह अगर मैं स्टमक की बात करूं तो स्टमक में एक पेप्सिन नाम का हार्मोन, अ, एंजाइम होता है, सॉरी, तो ये पेप्सिन नाम का एंजाइम केवल प्रोटीन को पेप्टाइड्स और पेप्टोन्स में तोड़ने का काम करता है। तो फिर अगर आपके स्टमक में स्टार्च चला जाए, ग्लाइकोजन चला जाए, फैट चला जाए, लिपिड चला जाए, Nucleic acid चला जाए, ये उनकी तरफ देखेगा ही नहीं, बोलेगा भैया तुम्हारा डाइजेशन या तो माउथ में होगा या इंटेस्टाइन में होगा, मैं तो स्टमक में मौजूद हूं और मैं तो यहां केवल और केवल प्रोटीन तोड़ूंगा। तो ये बहुत ज्यादा स्पेसिफिक नेचर के होते हैं, यानी एक रिएक्शन के लिए एक एंजाइम ही पर्टिकुलरली काम करेगा। इनके अगर हम नाम की बात करें तो इनका नाम इनके काम के ऊपर है। नाम कैसे मिलता है Enzymes को? उनके काम से। जैसे आपके पास में एक माल्टोज नाम की शुगर होती है, ये माल्टोज नाम की शुगर को वाटर की प्रेजेंस में ग्लूकोज में अगर तोड़ना हो तो ये प्रोसेस करने के लिए हमारी बॉडी में एक एंजाइम काम करता है। इस प्रोसेस को फास्ट करने के लिए, यानी माल्टोज से जो माल्टोज हमारे माउथ में बन चुका है, माल्टेस, माल्टेस एक कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल है, तो वो जब हमारी माउथ में आता है स्टार्च, इनफैक्ट स्टार्च एक कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल है, तो स्टार्च को माल्टोज में तोड़ने का काम कौन करता है? Salivary amylase. फिर माल्टोज से ग्लूकोज निकालने का काम कौन करेगा? माल्टेज नाम का एक एंजाइम। यानी माल्टोज, माल्टोज नाम की शुगर को ग्लूकोज में कन्वर्ट करने के लिए जो एंजाइम काम कर रहा है उसका नाम क्या रखें? उसका नाम हमने माल्टेज रख दिया। वैसे एक एंजाइम का नाम होता है ऑक्सीडोरिडक्टेज। अब ये ऑक्सीडोरिडक्टेज नाम का मॉलिक्यूल क्या करता है? ये हमारी बॉडी में मौजूद एक कंपाउंड का ऑक्सीडेशन तो दूसरे कंपाउंड का रिडक्शन करता है। तो ये एक एंजाइम ऑक्सीडेशन भी कर रहा है एक पर्टिकुलर सबस्ट्रेट का और दूसरे सबस्ट्रेट का रिडक्शन कर रहा है, एक ही मॉलिक्यूल एक ही एंजाइम, तो इसका नाम ऑक्सीडोरिडक्टेज रख दिया। और आप देखो सारे एंजाइम का नाम ए एस ई से एंड हो रहा है। सलाइवरी अमाइलेज, फिर माल्टेस, फिर ऑक्सीडोरिडक्टेस, इन सब के नाम के आखिरी में ए एस ई लगता है। अगला टॉपिक आता है हमारे Vitamins. अगर हम Vitamins की बात करें तो Vitamins आर दो सब्सटेंसेस जो हमारी एक नॉर्मल बॉडी को मेंटेन करने का काम करते हैं, हमारी हेल्थ को मेंटेन करने का काम करते हैं, हमारी बॉडी की ग्रोथ में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं और हमारी बॉडी को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने का काम करते हैं। ये हमारी रेगुलर डाइट के अंदर एक स्मॉल क्वांटिटी में रिक्वायर्ड होते हैं और ये हमारी बॉडी के इंपॉर्टेंट बायोलॉजिकल फंक्शंस को परफॉर्म करने के लिए, हमारी बॉडी के इंपॉर्टेंट बायोलॉजिकल फंक्शन को मेंटेन करने के लिए और हमें हेल्दी रखने के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। पुराने जमाने में यह सोचा जाता था कि Vitamins का नाम का अगर आप स्पेलिंग देखो तो विटामिन की स्पेलिंग में एन के बाद में ई लगाया जाता था। और यह नाम कैसे निकला? ग्रीक लैंग्वेज से। ग्रीक लैंग्वेज में वाइटल का मतलब होता था वाइटल, एंड वाइटल का मतलब होता है very important for our life. And amines, amine इसलिए लगाया गया क्योंकि यह माना जाता था, यह सोचा जाता था कि Vitamins ऐसे केमिकल कंपाउंड्स हैं, ऐसे सब्सटेंस हैं जिनमें अमाइंस मौजूद है और ये अमाइंस हमारी लाइफ के लिए वाइटल है। लेकिन बाद में जब और रिसर्च करी गई तो यह पता लगा हमें कि most of the vitamins did not contain amines group. बाद में यह मालूम पड़ा कि विटामिन तो बहुत सारे टाइप के होते हैं और ये सारे टाइप के Vitamins के अंदर अमाइन ग्रुप हो ये कंपलसरी नहीं है। तो फिर हमने नाम तो विटामिन इस चीज के ऊपर रख दिया कि वाइटल अमीन्स, तो बाद में विटामिन के नाम में से ई ड्रॉप कर दिया गया। और अब विटामिन को पहले विटामाइन बोलते थे या वाइटामाइन बोलते थे, वाइटामाइन वाइटामाइन वाइटामाइन, लेकिन अब इसका नाम विटामिन कर दिया। ई हटाने से यहां पर अब वो कंपल्शन खत्म हो गया कि इस कंपाउंड के अंदर अमाइन ग्रुप होना चाहिए। विटामिन दो तरीके के होते हैं, पहले विटामिन होते हैं फैट सॉल्यूबल और दूसरे विटामिन होते हैं वाटर सॉल्यूबल। देखो फैट सॉल्यूबल हमारी बॉडी के अंदर एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन वाटर सॉल्यूबल हमारी बॉडी से बहुत इजीली एलिमिनेट हो जाते हैं क्योंकि हम रोज दिन में चार से पांच बार सूसू जाते हैं। क्योंकि हमारी बॉडी में हम जो पानी पीते हैं वो पानी हमारे यूरिन के थ्रू बॉडी से बाहर एलिमिनेट किया था with the help of kidney. तो यहां पर जितने भी वाटर सॉल्यूबल Vitamins हैं वो आपके किडनी के अंदर पहुंच के ब्लड की मदद से किडनी में पहुंचते हैं, और क्योंकि किडनी में यूरिन बन रहा होता है, ये उसके साथ, क्योंकि यूरिन बन रहा होता है और यूरिन में वाटर होता है, तो ये उसके साथ बॉडी से एलिमिनेट हो जाते हैं। इसलिए आपने देखा होगा कि हमारी बॉडी में विटामिन बी और विटामिन सी की कमी सबसे ज्यादा देखी जाती है। अब याद कैसे रखेंगे? देखो बीसी, हम हमारे दोस्तों को, हमारे रिश्तेदारों को हमेशा ये गाली बकते हैं, मैं भी चंगा मेरी एक्स भी चंगी मेरी नेक्स्ट भी चंगी रिश्तेदार ओ बै ओ रिश्तेदार ऐ ओ बीसी बस। और जैसे हम किसी को अबे साले बीसी बोलते हैं, हमारे फैमिली मेंबर बेचारे शर्म से पानी पानी हो जाते हैं, बोलते हैं क्या सोचा था मेरा बेटा क्या बनेगा और ये क्या बन गया, बीसी बीसी कर रहा है। तो बीसी बोला सब पानी पानी हो गए, सैया ने बोला बीसी में पानी पानी हो गई, तो ये हो गया बीसी। तो वाटर सॉल्युबल विटामिन कौन? बीसी। अब हमारी इंदौरी लैंग्वेज में बोलते हैं, दुकान पे जाके भैया समोसा है, बोलता हाँ है, लाओ जरा एक आध खिला दो। हम क्या बोलते हैं, लाओ जरा एक, एक हाथ, एक हाथ खिला दो। एक हाथ खिला दो का सिंपल मतलब होता है लाओ एक खिला दो, एक हाथ हो तो दे दो यार भैया, हाँ पेन ड्राइव पड़ी है, लाओ एक हाथ एक्स्ट्रा हो तो दे दो यार। एक हाथ मतलब एक एक्स्ट्रा हो तो, थोड़ी बहुत एक्स्ट्रा हो तो एक मुझे दे दो, थोड़ी बहुत हो तो एक हाथ, एक आध, एक आध। तो वहां पर देखो आपके फैट सॉल्यूबल vitamins भी कैसे हैं, एक आध, एक आध, ये इंदौरी लैंग्वेज में बोला जाता है एक आध। तो ये एक आध आपके फैट सॉल्यूबल है, एक आध is your fat soluble. और टेबल अगर 14.3 अगर हम लोग हमारे एनसीईआरटी की फॉलो करें तो हमें वहां पर बहुत सारे vitamins के नाम देखने को मिलेंगे जो अभी हम लोग देखने चल रहे हैं। ये देखिए, ये पहुंच गए हम। अब यहां पर आप देखिए, सबसे पहले हमको विटामिन का टेबल याद भी रखना है, क्योंकि विटामिन का टेबल हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एग्जाम के अंदर इस पर से क्वेश्चन आते हैं। देखिए विटामिन ए को अगर आप ध्यान से देखें तो ये आपको fish liver oil, carrots, butter and milk से मिलता है। विटामिन ए की अगर आपकी बॉडी में डेफिशिएंसी हो जाए तो आपको जेरोप्थेल्मिया नाम की बीमारी होती है। जेरोप्थेल्मिया के अंदर आपकी आंखों का जो कॉर्निया होता है वो हार्ड होने लगता है, कड़क होने लगता है। पहली बीमारी तो जेरोप्थेल्मिया है, एंड दूसरी बीमारी होती है नाइट ब्लाइंडनेस, रात होते होते अंधापन आ जाना।
Vitamin B one that is called as thiamine. Vitamin B one का दूसरा नाम, साइंटिफिक नाम क्या है? थायामीन। यह मिलता है ईस्ट से, मिल्क से, ग्रीन वेजिटेबल से एंड सीरियल से। अब यहां पर आप देखो दोनों में मिल्क कॉमन है, तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो मिल्क लिखना सेफ है। दूसरी बात, यहां पर आप देखो कैरेट्स, विटामिन ए कैरेट से और विटामिन बी ट्वेल्व वेजिटेबल से, तो ये भी थोड़ा सेफ जोन में आ गए, सब्जियां खा लो। अच्छा, इससे होता क्या है? विटामिन बी, बी से होता है बेरी बेरी, यानी लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख लगना बंद। और जब तुम्हारी भूख लगना बंद हो जाएगी तो तुम्हारी ग्रोथ भी रिटार्ड हो जाएगी, तो beri beri and retarded growth. अगला होता है riboflavin. Riboflavin is the scientific name of vitamin B two. देखो यहां पर भी इंटरेस्टिंग बात, मिल्क से मिल रहा है, यानी तीनों में कॉमन हो गया मिल्क। अच्छा, उसके बाद आप देखो ये एग व्हाइट में होता है, लिवर में होता है और किडनीज में होता है एनिमल्स की। इससे होती है बीमारी that is called as cheilosis, which means fissuring at the corner of the mouth and lips. होठों के अंदर ये वाले पोर्शन पर क्रैक्स आ जाना, हम बोलते हैं होठ फट गए। होठ ठंड में फट जाते हैं टेम्परेचर चेंज होने से, लेकिन इन लोगों के 12 महीने 24 घंटे सातों दिन होठ फटे रहते हैं, यहां से क्रैक्स दिखेंगे बड़े बड़े ये, तो इसको बोलते हैं विटामिन बी टू की डेफिशिएंसी। अच्छा, इनके डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स इनके साथ में रहेंगे और इनको इनकी पूरी स्किन पे लगता रहेगा कि जलन हो रही है। स्पेशली ये जो हाथों का एरिया होता है ना, तालू, और ये जो पैर के पंजे होते हैं, ये आ, ये देखो, ये जो पैर के पंजे होते हैं, यहां मैं गिर जाऊंगा अरे, यहां पर भी इनके हमेशा जलन होती रहती है। एक जगह जैसे तुम्हारे हेटर्स उनके यहां भी होती है, तुम्हारे अच्छे मार्क्स आ जाएंगे, तुम्हारे रिश्तेदारों के भी यहीं होगी, बट हम उसको यहां पर इस डेफिशिएंसी से डिनोट नहीं करेंगे। समझ रहे हो? समझ रहे हो? चलो, vitamin B six pyridoxine, vitamin B six is called as pyridoxine. यह भी आपको मिल्क से मिल रहा है, एग योक से मिल रहा है, सीरियल से मिल रहा है, ग्रेन्स सॉरी ग्राम्स और ईस्ट से मिल रहा है। तो आप देखो चारों के अंदर मिल्क कॉमन है, इन दोनों में एग कॉमन है, ईस्ट कॉमन है इन दोनों में, है ना। अच्छा, इससे आता है कन्वल्जन्स, झटके आना, ब्रेन न्यूरोलॉजिकल बीमारी होती है, मिर्गी के दौरे पड़ते हैं ना वैसे। Vitamin B twelve, vitamin B twelve is the most common vitamin, हम इसके बारे में हमेशा सुनते हैं विटामिन बी ट्वेल्व की कमी है, बी ट्वेल्व की कमी है। ये आपको मिलेगा एग से, ये आपको मिलेगा फिश, ये आपको मिलेगा कर्ड। अब कर्ड क्या है? मिल्क का ही एक प्रोडक्ट है, और ये आपको मिलेगा मीट से। इससे आपको पर्नीशियस एनीमिया नाम का डिसऑर्डर होता है, यानी कि आपकी आरबीसीज के अंदर हीमोग्लोबिन की कमी हो जाना। ये न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स को भी कॉज करता है, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स को भी ये कॉज करता है। अगला आता है मेरे प्यारे बच्चों के लिए vitamin C. Vitamin C is also called as ascorbic acid. खट्टे जैसे खट्टे फ्रूट जैसे आंवला, हरी पत्तेदार सब्जी और खट्टे फ्रूट से मिलता है। ये ब्लीडिंग गम्स एंड स्कर्वी को कॉज करता है, इम्यूनिटी को भी वीक करता है। Vitamin D exposure to sunlight, fish and egg yolk से मिलता है। इससे बोन डिफॉर्मिटीज होती है चिल्ड्रन के अंदर, जिसे रिकेट्स बोला जाता है। बड़े-बड़े जब लोग होते हैं उनके अंदर ऑस्टियोमैलिशिया हो जाता है, यानी उनकी बोन्स सॉफ्ट हो जाती है और जॉइंट्स के अंदर पेन होता है, यानी बोन रिलेटेड प्रॉब्लम ये कॉज करता है। अगला आता है मेरे प्यारे बच्चों विटामिन ई। विटामिन ई आपको मिलेगा सारे के सारे वेजिटेबल ऑयल से, जैसे sunflower oil, veg, uh, wheat germ oil, olive oil, sunflower oil, groundnut oil, उनसे मिलता है। ये आपके फ्रेजिलिटी ऑफ आरबीसीज को बढ़ाता है और मसल्स की वीकनेस को कम करता है। तो अगर आपकी बॉडी में, अम, इसकी डेफिशिएंसी हो जाए तो आपकी आरबीसी की फ्रेजिलिटी बढ़ जाती है। फ्रेजिलिटी का बढ़ना का मतलब होता है फ्रेजाइल हो जाना, फटाक से आरबीसी का रप्चर हो जाना, फूट जाना। आरबीसी एकदम से यहां पर क्या होती है, फूट जाती है और मसल्स कमजोर हो जाती है। Vitamin K green leafy vegetables के अंदर पाया जाता है और ये आपके ब्लड क्लॉटिंग के टाइम को बढ़ाता है। तो विटामिन के उन लोगों के लिए बहुत जरूरी है जिनका ब्लड जल्दी क्लॉट नहीं होता, खून ब्लड आने पर बहुत देर तक नहीं रुकता। ठीक है, चलिए अब अगला टॉपिक अपन शुरू करने वाले हैं, दैट इज nucleic acids. तो हम लोग हमारा स्लाइड वापस खोल लेते हैं और चलते हैं nucleic acid की तरफ। नाउ गाइस, nucleic acids क्या होते हैं? अब आप लोग सब जानते हो nucleic acids are again long chain polymers that are present in high concentration in the nucleus of the cell. हमारी बॉडी के हर सेल के अंदर जो न्यूक्लियस होता है उसके अंदर ये लॉन्ग चेन पॉलीमर पाए जाते हैं। ये काम क्या करते हैं? They play an important role in cell replication and protein synthesis. हमारी बॉडी जो नॉन इसेंशियल अमाइनो एसिड्स खुद बना लेती है उनको सबको जोड़कर हमारी बॉडी के लिए प्रोटीन बनाने का काम ये लोग करते हैं और सेल को रेप्लिकेट करना यानी सेल को डिवाइड करने का काम ये लोग करते हैं।
Nucleic acid दो तरीके के होते हैं, पहला होता है डीएनए एंड दूसरा होता है आरएनए। मतलब ये आपकी बॉडी के जेनेटिक मटेरियल को भी बनाने का काम करते हैं। जेनेटिक मटेरियल डीएनए ये वही चीज है जो आपको आपके मम्मी पापा से मिली है। यानी अगर आप आपका डीएनए चेक कराओगे, DNA is deoxyribonucleic acid, जब आप ये चेक कराओगे तो आपका डीएनए आपके मम्मी पापा से मैच करेगा, लेकिन आपका डीएनए आपके पड़ोस वाले से मैच नहीं करेगा, अगर सब कुछ ठीक रहा तो। चलो आगे बढ़ते हैं। और आरएनए आपकी बॉडी में प्रोटीन सिंथेसिस का काम करता है। अगर हम Nucleic acid के केमिकल कंपोजिशन की बात करें तो आपका Nucleic acid तीन चीजों से मिलकर बनता है। पहला इज द पेंटोज शुगर. पहला क्या है? Pentose sugar. आपके पास में दो स्ट्रक्चर्स बने हुए हैं, that is beta D ribose and beta D two deoxyribose. Ribose एक पांच कार्बन वाली एक शुगर है, एक मोनोसेकेराइड है जिसमें पांच कार्बन होते हैं और उसके बीटा आइसोमर का फॉर्म आपको Nucleic acid में देखने को मिलता है। मैं फिर से रिपीट करता हूं, Nucleic acid के अंदर सबसे पहली चीज होती है पेंटोज शुगर। पेंटोज शुगर मतलब एक ऐसी शुगर जिसमें पांच कार्बन है। वो कौन से नाम की शुगर है? वो है राइबोज शुगर। कौन सी शुगर मिलती है आपको इसके अंदर? आपको इसके अंदर राइबोज शुगर मिलती है। लेकिन आप लोग अभी कार्बोहाइड्रेट्स पढ़ के आए, आपको पता है कि कोई भी शुगर हो उसके दो एनोमर्स होते हैं, अल्फा बीटा। तो यहां पर पेंटोज का बीटा एनोमर हमें यहां पर लगता है, बीटा डी राइबोज, जिसमें आप यहां पर देखते हैं पहले नंबर वाले कार्बन पर OH, OH is on the right side and H is on the left side, तभी इसको बीटा बोला गया है। अगर ये इसका फर्स्ट कार्बन वाला OH इधर होता लेफ्ट साइड और H ऊपर होता राइट साइड, तो ये अल्फा फॉर्म होता है, लेकिन हमको बीटा फॉर्म याद रखना है। दूसरे नंबर वाले कार्बन का OH इधर होगा, ये तीसरे नंबर वाला कार्बन का OH ऐसा, चौथे नंबर वाला कार्बन ये रहा और ये पांचवें नंबर वाला कार्बन, ये बीटा डी राइबोस। लेकिन आप यहां पर सेकंड पेंटोज शुगर को देखें तो पहला कार्बन सेम, लेकिन दूसरे नंबर वाले कार्बन पर यहां पर टेक्निकली एक OH था, लेकिन यहां पर केवल H है, मतलब यहां पर सेकंड नंबर वाले कार्बन का ऑक्सीजन गया, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ गया, बीटा, क्योंकि ये पेंटोज का बीटा एनोमर है। डी डेफिनेटली ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी ग्लिसरल्डिहाइड से इसके अंदर सिमिलैरिटी होगी, तभी ये डी आया नोटेशन। टू यानी सेकंड नंबर वाले कार्बन पर डीऑक्सी, यानी सेकंड नंबर वाले कार्बन पर ऑक्सीजन गया, राइबोस, राइबोस शुगर के। क्या बात समझ में आई? तो ये आपका पेंटोज शुगर हो गया। सेकेंड चीज इज योर फॉस्फोरिक ग्रुप, यानी पेंटोज शुगर के ऊपर पेंटोज शुगर के साथ में आपको फॉस्फोरिक ग्रुप भी नजर आएगा। एंड तीसरा आर द बेसेस। बेसेस क्या है? नाइट्रोजन कंटेनिंग हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड, जो कि पांच तरीके के होते हैं, एडेनाइन, ग्वानिन, साइटोसिन, थाइमिन। ये चारों के चारों डीएनए के अंदर पाए जाते हैं, लेकिन एडेनाइन, ग्वानिन, साइटोसिन और यूरासिल, ये चार आपको मिलेंगे आरएनए के अंदर। तो डीएनए और आरएनए में क्या फर्क है समझ में आया? डीएनए के अंदर आप लोगों को adenine, guanine, thymine and cytosine देखने को मिलेगा, लेकिन आरएनए के अंदर आपको एडेनाइन, ग्वानिन, साइटोसिन तो मिलेगा, लेकिन थाइमिन को रिप्लेस कर देगा यूरासिल। तो ये बन जाएगा आपका आरएनए। यहां पर हम आगे बढ़ने से पहले एक बार एनसीईआरटी के अंदर इन सभी के स्ट्रक्चर्स को ऑब्जर्व कर लेते हैं। देखो आप लोग ध्यान से एडेनाइन का स्ट्रक्चर, एडेनाइन के स्ट्रक्चर को जब आप ध्यान से देखेंगे तो आपको यहां पर दिखेगा कार्बन, नाइट्रोजन, कार्बन, नाइट्रोजन। समझ में आ रही बात आप लोगों को? एक रिंग में कार्बन, नाइट्रोजन, कार्बन, नाइट्रोजन, उसके पास वाली रिंग में नाइट्रोजन, कार्बन, नाइट्रोजन, यानी ऑल्टरनेट चल रहा है। और इन दोनों रिंग्स को कंबाइन करने के लिए कार्बन कार्बन है, डबल बॉन्ड्स है, और यहां पर इस वाले कार्बन पर एक NH2 ग्रुप है। तो ये हो गया आपका एडेनिन। एडेनिन के बाद जब आप ग्वानिन में आओगे तो ग्वानिन के अंदर ये वाली रिंग बिल्कुल सेम है, ये वाली रिंग में बस एक छोटा सा चेंज हो गया कि यहां पर C double bond O group लग गया और ये NH2 यहां आ गया। अब क्योंकि यहां पर कार्बन नाइट्रोजन में बॉन्ड सिंगल हो गया तो यहां पर एक हाइड्रोजन बन गया, ये बन गया तुम्हारा ग्वानिन। साइटोसिन सिंपल एक कार्बन वाली रिंग है, मतलब यही वाली पूरी की पूरी रिंग है, बस यहां पर ये वाली रिंग हट गई, ये बन गया साइटोसिन। थायमीन के अंदर और साइटोसिन के अंदर बिल्कुल सिमिलैरिटी है, बस यहां पर एक CH3 ग्रुप एक्स्ट्रा आ गया। और यूरासिल के अंदर, यूरासिल के अंदर सब कुछ सेम है, यूरासिल और साइटोसिन के अंदर सब कुछ सेम है। साइटोसिन में यहां पर NH2 है तो यूरासिल में यहां पर C डबल बॉन्ड O है। तो स्ट्रक्चर वाइज ये कुछ आपको ऐसे दिखाई देते हैं। तो ये पांचों के स्ट्रक्चर एक बार जरूर ध्यान से एनसीईआरटी से लिख लीजिएगा। <clears throat> अब यहां पर अगर हम लोग Nucleic acid के स्ट्रक्चर की बात करें तो Nucleic acid का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा नजर आता है। देखो, जब आपके पेंटोज शुगर, या आपकी पेंटोज शुगर आ गई, तो पेंटोज शुगर के फर्स्ट कार्बन पर एक बेस आकर लग जाए, बाकी सब कुछ सेम रहे, यानी आपका पेंटोज शुगर आ जाए, आपका पेंटोज शुगर आ जाए और उसके साथ में अगर आपका बेस आ जाए तो यह बन जाएगा न्यूक्लियोसाइड।
और जब आपके पेंटोज शुगर के साथ में बेस तो पहले से मौजूद है, और अगर उसके पांचवें नंबर वाले कार्बन पर अगर एक फॉस्फोरिक ग्रुप आकर अटैच हो जाए, अगर उसके ऊपर पांचवें नंबर वाले कार्बन पर अगर एक फॉस्फोरिक ग्रुप आकर अटैच हो जाए तो वो बन जाता है न्यूक्लियोटाइड। देखो यहां पर ट्रिक याद रखना, nucleotide, T, T stands for three, three चीजें कौन? Pentose sugar, phosphoric group and your base. Pentose sugar, phosphoric group and base. ये देखिए अब यहां पर क्या होगा, आपका एक न्यूक्लियोटाइड, आपका एक न्यूक्लियोटाइड जब दूसरे न्यूक्लियोटाइड के सामने आता है तो यहां पर आपको देखने मिलेगा बहुत इंपॉर्टेंट चीज कि इसके तीसरे नंबर वाले कार्बन का OH और इसके पांचवें नंबर वाले कार्बन का फॉस्फोरिक ग्रुप का H। ध्यान से मेरी बात सुनना, इस न्यूक्लियोटाइड के तीसरे नंबर वाले कार्बन का OH और इस न्यूक्लियोटाइड के पांचवें नंबर वाले कार्बन पर मौजूद फॉस्फोरिक ग्रुप का H वाटर बन के बाहर हो जाएंगे और यहां पर इनके बीच में एक लिंकेज आ जाएगा, and this linkage, and this linkage is called as phos, this linkage is called as phosphodiester linkage. This linkage is called as phosphodiester linkage. आप खुद देखो यहां से OH बाहर हो गया, यहां से H बाहर हो गया, तो अब यहां पर क्या हुआ, यहां पर ये ऑक्सीजन और ये कार्बन कंबाइन हो गए, ये कार्बन और ये ऑक्सीजन कंबाइन हो गए। देखो ये कार्बन और ये ऑक्सीजन कंबाइन हो गए, तो ये इनके बीच में ये जो बॉन्ड बन रहा है, ये वाला जो बॉन्ड बन रहा है, this bond is phosphodiester linkage. अब यहां पर आप देखो कनेक्शन कैसे हुआ, यहां पर हुआ connection between carbon number 3 of one nucleotide and connection between carbon number 5 of the other nucleotide, other nucleotide. ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी? अच्छा, अब यहां पर गाइस दो साइंटिस्ट थे, James Watson and Francis Crick. इन लोगों ने फॉर द फर्स्ट टाइम हमारे डीएनए के डबल हेलिकल स्ट्रक्चर को प्रपोज किया। इन्होंने बोला कि एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड की चेन, इन्होंने बोला एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड की चेन और एक दूसरी पॉलीन्यूक्लियोटाइड की चेन एक दूसरे के पैरेलल जा रही होती है। दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड की चेन एक दूसरे के पैरेलल जा रही होती है। लेकिन एक इंटरेस्टिंग फैक्ट ये होता है कि एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड की चेन शुरू होती है अपने 5 डैश एंड से और खत्म होती है अपने 3 डैश एंड पर। सर समझ में नहीं आया, यहां देखो ये कार्बन का ये वाले न्यूक्लियोटाइड का तीसरे नंबर वाला कार्बन ज्वाइंट हुआ, तो इसका पांचवें नंबर वाला कार्बन ये फ्री है ना, तो ये रिंग यहां से शुरू हुई, चली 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 चली, यहां देखो, यहां पर इसके तीसरे नंबर वाला कार्बन, ये वाला पॉइंट अभी फ्री है क्योंकि इसके पांचवें नंबर वाले कार्बन ने बॉन्डिंग करी। तो इस पर्टिकुलर रिंग के अंदर शुरुआत पांचवें नंबर वाले कार्बन के फ्री होने से और एंड तीसरे नंबर वाले कार्बन के ऊपर जो ग्रुप मौजूद है उसके फ्री होने से हुई। तो अब यहां तो केवल दो न्यूक्लियोटाइड है, इमेजिन करो यहां 5000 होते तो भाई 5000 भी होते तो फर्स्ट वाले में पांच वाला और फिफ्थ 5000 वाले पर थर्ड वाला फ्री होता। तो ये न्यूक्लियोटाइड की चेन ऐसी दिख रही है कि इसका पांच वाला फ्री है और इसका तीन वाला फ्री है, और इसके पास में ये वाली जो रिंग चल रही है, ये वाली जो पॉलीन्यूक्लियोटाइड की चेन चल रही है, इसमें इधर थ्री वाला पहले फ्री है, मतलब आप इसको आप उल्टा कर दो, इस पूरे को उठाकर ऐसे उल्टा कर दो तो इसका थ्री ऊपर चला जाएगा और ये फाइव नीचे आ जाएगा। तो ये वाली जो न्यूक्लियोटाइड की चेन है पॉलीन्यूक्लियोटाइड, ये उल्टी चल रही है। तो यहां पर ये देखा गया कि इस वाली पॉलीन्यूक्लियोटाइड की चेन का एडेनाइन इस वाले पॉलीन्यूक्लियोटाइड की चेन के थाइमिन के साथ में दो हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है, it forms two hydrogen bond. और इस वाली रिंग का ग्वानिन इस वाली रिंग के साइटोसिन के साथ में तीन हाइड्रोजन बॉन्ड बनाने की ताकत रखता है। तो अब क्या होगा, अब ये दोनों जो पॉलीन्यूक्लियोटाइड की चेन है इसमें अगर यहां पर ग्वानिन आ गया तो यहां पर साइटोसिन के साथ ट्रिपल बॉन्ड बनेगा, यहां थाइमिन आ गया तो यहां एडेनाइन के साथ डबल बॉन्ड बनेगा, यहां एडेनाइन आ गया तो यहां थाइमिन के साथ डबल बॉन्ड बनेगा, यहां ग्वानिन आ गया तो यहां साइटोसिन के साथ ट्रिपल बॉन्ड बनेगा। समझ में आ रही बात आप लोगों को? और इस तरीके से दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड के अंदर मौजूद जो बेस हैं वो एक दूसरे के साथ में डबल या ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड बनाकर एक इस तरीके का हेलिकल स्ट्रक्चर बना लेते हैं। And this is how your DNA looks like. इसकी ट्रिक है, अच्छे मार्क्स कहां आएंगे? एट Gravity Circle. अच्छे मार्क्स कहां आएंगे? At gravity circle. ए से एडेनाइन, टी से थाइमिन, ग्रेविटी के जी से ग्वानिन, सर्कल के सी से साइटोसिन। ठीक है, लेकिन अगर वही मैं आरएनए की बात करूं तो आरएनए का सिंगल हेलिकल स्ट्रक्चर ही होता है ना। आरएनए केवल आपको ऐसा ही दिखाई देगा, एक सिंगल स्ट्रक्चर के फॉर्म में। आरएनए तीन तरीके का होता है, एमआरएनए, टीआरएनए, आरआरएनए, जो आप लोग बायोलॉजी में डिटेल में पढ़ेंगे, यहां पर उसकी कोई रोल नहीं, इंपॉर्टेंस नहीं है। एंड विद दिस हमारा चैप्टर खत्म होता है। बायोमोलिक्यूल्स, अब हम बायोमोलिक्यूल्स के पीवाईक्यूज एक दिन डिस्कस करेंगे। एंड जो बचे हुए चैप्टर के आई थिंक सारे पीवाईक्यूज खत्म हो गए, बचा क्या है? पीवाईक्यूज भी खत्म, बायोमोलिक्यूल के चैप्टर भी खत्म। एंड विद दिस हमारा कोर्स ट्वेल्थ का पूरा फिनिश होता है। पीवाईक्यू सीरीज भी मेरी तरफ से फिनिश हो जाएगी अगली बार बायोमोलिक्यूल्स डालते ही। फिर केवल वन शॉट वन शॉट कुछ इंपॉर्टेंट रिवीजन सीरीज जो है वो एग्जाम तक चलेगी। एंड फिर हम लोग सैंपल पेपर वगैरह सॉल्व करना शुरू करेंगे, देखेंगे बहुत टाइम है अभी एग्जाम में तो बहुत पढ़ेंगे भी। चलो bye bye everybody, take care, all the best.